Good morning everyone, तो चलिए ETP से एक question solve करते हैं, जो के हमारे sample paper में first question है So the question is, the annual quantity of jackets sold by Meghna Woolmart is 12,000 at the rate of rupees 1,000 per jacket The cost of placing an order and receiving goods is rupees 500 per order Inventory holding cost is rupees 300 per annum What is the economic order quantity for Meghna Woolmart? अब इस question को solve करते हैं, आंसर तो 200 है, देखते हैं कैसे 200 आता है So let's solve this question, see if जो question दिया पर है, वोई में आपनी का है Annual quantity 12,000, cost of placing an order and receiving goods 500 and inventory holding cost is 300 ये question को दिया हो आपने है हमों को दिखाता है economic order quantity, बतलब E O Q So इसको formula लिखे ले हैं आपकर Formula इंटरनेट पर या बुक पर तोड़ा अलग अलग दिया हो आपकर आपकर जो देक्टर चो देनोट पर है वो अलग है में इसको अलग में सब्सक्राइब आपकर सेंग है पर है Root over 2 AS by HC यापर एका मतलब क्या है जो annual quantity है वो S का मतलब है कि जो cost of placing order and receiving goods है वो SC है boarding post यह जो inventory boarding post देहा है जो इस formula में दाहिए कि हम सौल करते है 2 into A बन दो हो गया आपका annual quantity या आपको question परके question परके उसमें सब्सक्राइब आगा है तो मैं आपको question परके यह आपका लिख लिए question लिए सारे information देह रहें दे S हो गया आपका 500 the word is cost है हमारा 300 ठीक है लिए अब इसको solve करते है 0-0 0-0 अब यह आ रहा है पर तुजए 8 इकोसर और 2 तो अगर जो जो सथी करते है जो बन जो की कहते है कि आजाएगा आपका 200 हेला इसको प्राइफ प्रेजिशन में दिल से सौल पीजिए या बिदिल में से जिसे भी करना है तो अगर इसका भूप करेंगे अगरे स्कारभी में झालें के 200 युह की रहा रहा है इधा में अधिक वहार है को एक है कोई प्रेजिशन में जाए गया है